Bhaiyaji के व्लॉग्स।
ज़्यादा टाइम मेरा क्या फोकस होता है कि मैं फ्री कैसे रहूँ भैया। तो उस का मतलब क्या पता है, लाइफ में ये सक्सेस के फोर पिलर होता है। जा भैया, पहले हम भैया पूरा दिन काम करते थे ना भैया, तो हमको मांड मांड भैया अस्सी डॉलर मिलते थे। और आजकल हमारी हालत क्या है पता है, जब हम भैया सोते हैं तो ज़्यादा पैसे बनाते हैं कि हम लोग जागते हैं भैया। तो ये चेंज हमें कैसा है, मैं आपको आपको अपना जो सीक्रेट है ना, अपना सीधा सरल लाइन में बता देता हूँ भैया। इसके लिए कोई होशियारी की ज़रूरत नहीं, खाली आपको ना भैया ये रूल्स फॉलो करेंगे तो आप भी मेरी तरह भैया मिलियनर्स बन सकते हैं शॉर्ट टाइम में। आपको ज़रूरी नहीं है कि आपका पिताजी अंबानी होना चाहिए और धीरूभाई अंबानी होना चाहिए, नहीं तो अडानी होना चाहिए भैया। मेरे जैसे गरीब भिखू फैमिली वाला भी यहाँ पे आके सक्सेसफुल हुआ तो आप ये कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं भैया। तो मैं सबसे पहले ना इसको डिटेल में बताता हूँ भैया कि जैसे अमेरिका की करेंसी क्या है, यू एस डॉलर है। इंडिया की करेंसी क्या है, रुपया है भैया। मेरी करेंसी क्या है पता भैया, time. Time is the most important thing in life भैया। ये रिच हो, पुअर हो, आप कितना भी स्मार्ट हो, कुछ आपका अकल नहीं हो भैया, यू एस ए में रहो, अमेरिका में रहो, ब्यूटीफुल हो कि नहीं हो भैया, सक्सेसफुल हो कि नहीं हो, सबके लिए भैया एक दिन में चौबीस घंटे का टाइम होता है भैया। ऐसा तो नहीं आपको चौबीस घंटे का अट्ठाईस घंटे कर सकते भैया, ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है। ये वीडियो के अंदर में आपको मैं तीन स्टोरी भी बताऊंगा भैया, इंपॉर्टेंट, आप जरा वो उसको ध्यान से सुन लेना भैया। तो ये टाइम है ना मेरे लिए कोहिनूर कोहिनूर का जो डायमंड होता है ना भैया, डायमंड, उसकी तरह मैं आपको ये इसको मैं यूज़ करता हूँ भैया, एकदम इंपॉर्टेंट भैया। और ज़्यादातर आप मेरे को मिलेंगे ना भैया, मैं फ्री का फ्री ही रहता हूँ भैया। रोड पे घूमता होगा, मैं इंडिया से जो सींग चना लाया हूँ वो खाता हूँ और शाम को घूमने निकल जाता हूँ। कई कई बार तो छः घंटे तक वॉक करता रहता हूँ। तो बोला आदमी बोलेगा अरे यार मिलियनर है लेकिन इसको कोई काम धंधा है कि नहीं है भैया। तो ये कैसे सकते हो आप भैया, पता है भैया सबसे पहला नंबर मेरा रूल्स क्या है बताए, जो लोग तो गॉसिप करते हैं, किसी की पालतू की पंचायत करते हैं भैया, उनको मैं डायरेक्ट कट लूज़ कर देता हूँ। ये कोई भी आदमी मेरे साथ किसी और की बात करेगा नहीं तो कोई खाली फोकट की बकवास करेगा, मैं उनको ज़रा भी लिफ्ट नहीं देता हूँ भैया। तो वो बराबर है भैया। दूसरा चीज़ क्या पता भैया, मेरे जीवन में ना भैया मैंने बहुत सारे लोगों को ब्लॉक किया है भैया, और ईमेल का भी मैं रिप्लाई नहीं देता हूँ। और ये ये बड़ी बुरी बात है, कोई आपको ये नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको सही बताता हूँ, क्योंकि मैं सही में मैं आपको सिखाना चाहता हूँ कि बड़े बड़े लोग कैसे काम करते हैं भैया। आप ये सोच लो, ये धीरूभाई अंबानी हर किसी का ईमेल का रिप्लाई थोड़ी ना देगा भैया। तो मेरे को भी दिन के कितने ईमेल आते हैं तो भैया, तो ये आपको ये बहुत ज़रूरी है। तो अननेसेसरी डिस्ट्रैक्शन आपकी लाइफ में हो, आपके पिताजी माताजी कोई भी, ये डिस्ट्रैक्शन कई रूपों में हो सकता है भैया। आपका सगा भाई भी हो सकता है, नहीं तो आपका कोई दूर का फैमिली फैमिली मेम्बर होता है, आपका फ्रेंड, आपको लगेगा जिगरी, लेकिन आपका टाइम वेस्ट करेगा पूरे दिन को। उनको आपको ना भैया उसको थोड़ा आपको स्पेस देने की ज़रूरत है। आपको अपने लिए टाइम बचाना बहुत ज़रूरी है भैया। तीसरी चीज़ बताता हूँ, मेरी लाइफ में भैया रोज़ दिन के चार या पाँच घंटे नो इंटरनेट होता है भैया। इंटरनेट में रखता हूँ मैं, ज़्यादातर किताबों से काम करता हूँ भैया, क्योंकि इंटरनेट में ये व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम में फालतू फोकट के लफड़े वाले सब चीज़ भेजेंगे भैया, आपका समय करना है, आप करना क्या चाहते हो और आपको डिस्ट्रैक्ट कर देंगे लाइफ में। तो भैया इंटरनेट विदाउट का काम करना बहुत ज़रूरी है। चौथी चीज़ भैया, किसी को ना बोलना आपको सीखना है। मेरे को ये बहुत प्रॉब्लम था, लेकिन आखिरी दो साल में मैंने ये स्किल सीख लिया भैया। कोई भी तोपची आ जाए भैया, मेरे को कोई मतलब नहीं पड़ता भैया। मेरे को अगर उसका काम नहीं करता तो मैं नहीं बोलूँगा। अगर मेरे को एक घंटे का पाँच हज़ार डॉलर दे या दस हज़ार डॉलर ले, यानी कि किसी को आपको टाइम वेस्ट करने का परमिशन नहीं देना है भैया। आपका कैलेंडर आपको खुद को मैनेज करना है, आपके कैलेंडर पर किसी और का अधिकार नहीं है भैया। तो ये बहुत बहुत ज़रूरी है भैया। तो ये ये है भैया, मैं क्या करता हूँ पता है, जब मैं अस्सी डॉलर एक दिन का कमाता था ना भैया, तो अभी मैं एक घंटे का इससे बहुत ज़्यादा ज़्यादा कमाता हूँ। उसके लिए क्या है पता भैया, मेरा ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मेरा क्या फोकस होता है कि मैं फ्री कैसे रहूँ भैया। तो उसके लिए मैं इंटरनेट का इस्तेमाल करता हूँ। ये देखिए टीवी है भैया, तो टीवी देखिए ज़्यादातर बंद है, कब का मैंने उसको चालू भी नहीं किया होगा भैया। मेरी मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ है भैया, तो उसको मैं इन बिटवीन घूमता रहता हूँ। तो ये आपका बहुत ज़रूरी है भैया। तो अभी मैं अगला चीज़ बताता हूँ, डीप वर्क। और डीप वर्क बोले तो बोले तो क्या करता है पता है, कई लोग क्या करते हैं, बातें करते हैं और काम करते रहते हैं। अभी टीवी देखेंगे, अपने माताजी पिताजी के साथ खाना खाएंगे, बातें करेंगे और बात करेंगे। ऐसे काम नहीं ना होता भैया। हमारा घर में देखिए पूरा पूरा शांत है भैया, और मैं जैसे ऐसे काम करने बैठा हूँ तो भैया, तो कोई मेरे को zero distraction, no internet, no phone, सब म्यूट पे, इसमें तो सब ऑफ होता है भैया। तो डीप वर्क करना बहुत बहुत ज़रूरी है भैया। दूसरा चीज़ है भैया, जो अनप्रोडक्टिव टाइम होता है ना, जैसे कभी भी आपको, तो उसको एक साथ दो काम करना है। जैसे कि आपको रिफ्रेश होने के लिए भी टीवी भी देखना पड़ता होगा कई लोगों को, नहीं तो कुछ और करना पड़ता है, न्यूज़पेपर पढ़ना होगा, तो उसको साथ फिजिकल एक्टिविटी भी करिए। देखिए मैं आपको बताता हूँ भैया, सक्सेसफुल का मतलब क्या है पता है लाइफ में, ये सक्सेस के फोर पिलर होता है, health, wealth, love and happiness. और सभी चीज़ों में सबसे ऊपर आता है हेल्थ भैया। अगर आपके भैया मिलियन डॉलर हो गए, लेकिन ये अपने ये मेहुल चौकसी की तरह इतना बड़ा पेट होगा भैया, तो क्या काम करेंगे? कोई आपके बच्चे भी आपको भाव नहीं दे रहे, जहाँ पे बैठे उसको खड़े करने के लिए दो आदमी चाहिए भैया। तो हेल्थ का ज़रूरी बहुत है। तो इसके लिए आपको हमेशा भैया ना अनप्रोडक्टिव टाइम जब भी मिले भैया, उसके साथ एक्टिविटी करना ही है। स्ट्रेच कीजिए, मूव कीजिए, कुछ भी करिए, या तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप आपको ये पॉडकास्ट सुनने का टेप है तो उसको वॉक कर दीजिए भैया, तो उसको उसको आप, आप ये कर सकते भैया। तो ये दूसरा, मैं आप तीसरा चीज़ ये बताता हूँ कि मैं सुबह में क्या करता पता है, पहले मैं रात को देर तक जाता था और सुबह में मैं लेट उठता था भैया, और ये बहुत गलत करता था। मैंने बहुत सालों तक ये किया, लेकिन अभी मैंने सीख लिया काफ़ी काफ़ी सात आठ सालों से भैया। मेरा सबसे अनप्रोडक्टिव टाइम होता है ना भैया, रात को मैं थका पा रहा होता हूँ, कोई भी टीवी टावी देख रहता हूँ, टाइम वेस्ट करता हूँ भैया। तो इसको लिए मैं क्या करता हूँ पता है, मैं सुबह का जो टाइम होता है ना उसको मैं जल्दी उठ के उस पर लग जाता हूँ। तभी क्या कुछ होता नहीं, हलन चलन, उसको थोड़ी सी एक्सरसाइज करके फट से काम पे। तो दुनिया सब सोती है ना भैया, तभी हम काम करते हैं भैया, इसीलिए प्रोग्रेस हमारा ज़्यादा होता है और शाम को हम जल्दी सो जाते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है भैया। और ये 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 सभी चीज़ों को सीखने के लिए मैंने तीन किताबों पे सब सीखा है। मैं कोई ऐसा नहीं हूँ भैया कि बाबा आसाराम जी के सब मैं सबको लुल्लू बनाता रहूँगा भैया। ये सब मैं चीज़ सीखता हूँ भैया, वो किसी जो पैसे वाला आदमी होगा नहीं तो जो सक्सेसफुल स्पिरिचुअल लीडर होता उनकी किताब पढ़ पढ़ के सीखता हूँ भैया। तो इसके लिए मैंने तीन किताबें पढ़ता है भैया। एक तो पहली है पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड, बहुत ही पावरफुल किताब है। मैं बोलता हूँ भैया खरीदिए अमेजॉन की, आपकी लाइफ एकदम चेंज हो जाएगी। मेरे को इससे कोई मेरे को कोई इसका कमीशन नहीं मिलता, मैं आपका लाइफ चेंज नहीं, आपकी स्कूल में नहीं पढ़ने मिलेगा वो उसमें सीखने मिलेगा। दूसरी चीज़ है भैया डीप वर्किंग का, और तीसरी ती, तीसरी जो बुक है उसका नाम है मिरेकल मॉर्निंग। तो ये तीन चीज़ आप पढ़िए तो आपका पूरा का पूरा लाइफ चेंज होएगा भैया। तो अभी आपको तीन मज़ेदार कहानियाँ बताता हूँ भैया। ये ये अमेरिका का प्रेसिडेंट था फ्रैंकलिन भैया। तो ये जब वो प्रेसिडेंसी में आया ना भैया, शुरू शुरू में इतना काम करता था लेकिन उसको इतना अप्रिसिएशन नहीं मिलता था और उसको एक दो साल तक ऐसा चलता ही रहा। तो उसने सोचा कि मैं ऐसा यार इतना हार्ड वर्क करता हूँ दिन के बारह चौदह घंटे, लेकिन मेरे को कोई अप्रिशिएट क्यों नहीं करता। तो इन, इन्होंने सर्वे किया, फिर उन्होंने क्या किया पता है, वो रोज़ नए नए प्लान बनाते थे लेकिन कुछ उसको इफेक्ट में नहीं आता था। उसने क्या किया, प्लान बनाना छोड़ दिया, what are the things are not done. तो ये बहुत ज़रूरी है भैया, कोई भी आप लिस्ट बनाइए तो उसमें प्रायोरिटाइज कीजिए और प्रायोरिटाइज में उसको डेडलाइन लिखिए भैया, और जो भी चीज़ न बने उसका लिस्ट बनाए तो आपको मालूम पड़े कि आपके प्लान तो भैया चंद्र पे जाने हैं लेकिन अभी भी इंडिया में भैया गली कूचे में घूम रहे हैं। तो प्लान को प्रायोरिटाइज करना है और उसको डेडलाइन भी रखना बहुत बहुत ज़रूरी है भैया। और दूसरा मैं बताता हूँ लॉन्ग टर्म विजन किसको बोलते हैं, ये पांडवों को बोलते हैं भैया। ये महाभारत में पांडवा है ना भैया, ये बारह साल के लिए वनवास में गए थे भैया, और वो पांडवा खाली है ना भैया पांच ही थे, और उनके सामने कौरव थे कितने, सौ भैया, और उनको मालूम था हम लोग हमारी हार पक्की है भैया। तो उन्होंने बारह साल ये है ना कौरवों ने ये भैया पांडवों ने जो वनवास में गए ना भैया, तो उन्होंने बारह साल उसका पूरा तैयार किया, अपनी स्किल नॉलेज एफिशिएंसी सब पे उन्होंने डेवलप किया भैया, और उसके बाद आके उन्होंने युद्ध किया। यानी कि सेल्फ प्रिपरेशन करना बहुत बहुत ज़रूरी है भैया। किसी अल्ले फल्ले पड़ोसी वालों का या किसी बूढ़े बबूड़िया का क्या किसी कोई कोई भी आदमी अनसक्सेसफुल हो भैया, उससे मैं सलाह ले मैंने मानता नहीं हूँ भैया। मैं तो उन लोगों की सलाह लेता हूँ जिन्होंने लाइफ में ऑलरेडी सक्सेसफुल है in terms of jobs, in terms of spirituality. Sadhguru ji जैसे, पैसे के लिए नहीं, उनसे सलाह लीजिए कि जिनको already they are already in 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 they are already well known and and they have they have prove their skills and efficiencies. So उनसे सलाह लीजिए भैया। तो ये जरूरी है। जैसे पांडवा ने बारह साल का वनवास लिया, फिर लॉन्ग टर्म विजन लेके कौरव कौरवों के साथ लड़ाई किया तो जीत गए। तो ऐसा आपको लॉन्ग टर्म देखना है भैया। और मैं आपको एक एक चीज़ बताता हूँ, जो आखिरी चीज़ है ना, आखिरी मेरा मेरे मेरे को ये एक्सपीरियंस क्या है पता है भैया, एक जैसे जार हुआ, प्लास्टिक का जार, उसमें आपने ये बड़े बड़े कंकड़ डाल दिए, पत्थर डाल दिए उसमें, उसको भर के किसी को बताएंगे तो वो बोलेंगे अरे ये ये जार भरा हुआ है, बोलेंगे सही बात है जरा हुआ है। तो अब उसमें मैं थोड़े थोड़े और छोटे छोटे कंकड़ डाले तो उसकी गली गुची में फिट हो जाएंगे। तो आप पूछिए अभी भी भरा हुआ है, बोले अभी भी भर गया है। तो उसमें और ये माटी और रेती डालिए तो वो भी चली जाएगी एकदम छोटे छोटे बारीक क्षेत्रों में भैया। तो आप किसी को बोले पूछेंगे कि अभी भरा हुआ है तो तो भी बोलेंगे अभी भरा हुआ है। उसके बाद उसमें पानी डालिए तो बोलेंगे अभी भरा हुआ है तो अभी भी भरेंगे भैया। तो ये इसका कहने का मतलब क्या पता है, अपना लाइफ में चौबीस घंटा होता है भैया, और उसको ये फालतू अननेसेसरी चीज़ में भैया, स्टूपिडिटी चीज़ में बिजी मत रहिए। मेरी तरह भैया अपने टाइम का एफिशिएंट यूज़ करिए। एक घंटे का हाईएस्ट मैक्सिमम सैलरी नहीं तो पैसा बनाइए भैया, और ज़्यादा टाइम भैया ऐसे आराम से भैया, ये ना ही टीवी के गुलाम बनने की ज़रूरत है, ना ही फ़ोन के गुलाम बनने की ज़रूरत है भैया। जीवन में सक्सेसफुल होना ना भैया, तो मैं आपको ये चीज़ बता देता हूँ कि आपको है ना भैया ये रीडिंग तो होना ही मांगता नहीं, तो किसी अच्छे अच्छे आदमी को, ब्लॉगर को फॉलो करे भैया। अगर आप मेरे फॉलोवर हैं तो भैया फूड ब्लॉगर है नहीं तो ये ये खाने वाले के जो रिव्यू करते हैं उनको अनसब्सक्राइब करिए भैया, वो आपका मेंटालिटी चेंज करेगा। और आप जितने भी बार फूड का ब्लॉगर देखेंगे भैया आपका पेट मोटा का मोटा होता ही रहेगा। तो ये बहुत बहुत ज़रूरी है भैया। वीडियो कैसा लगा ज़रा ध्यान से बताना भैया। और वीडियो के लिए मैंने अभी खाली ग्यारह बारह पंद्रह मिनट में बना लिया भैया। अच्छा लगे तो उसे लाइक करना भैया, व्हाट्सएप पर ये फेसबुक पे शेयर भी करना भैया, ताकि और लोग भी देख सके भैया। क्योंकि ज़्यादातर लोग हैं ना भैया बहुत कंटेंट क्या कंज्यूम करते हैं, बिना टाइम का फालतू की चीज़ कंटेंट करते हैं। ऐसी चीज़ करेंगे ना भैया तो आपका सेल्फ का डेवलपमेंट होगा, आपका फैमिली का ग्रोथ होगा, आपका देश का ग्रोथ होगा भैया, हर लोगों का ग्रोथ होगा भैया। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद भैया। हमारा चाय बन के तैयार हो गया है। आपका परदेसी भाई का आपको यहाँ से मेरा सलाम।